salwar me lastik डालने के लिए हमने सलवार को कंप्लीट सील लिया है। आप भी जिस भी सलवार में इलास्टिक डालना चाहते हैं, चाहे वो सिली हुई सलवार हो चाहे नई सलवार हो, आप उसको कंप्लीट सील लें और सीलने के बाद आपको उसमें इलास्टिक को अटैच करना है। सबसे पहले हमने डबल एक्सल साइज़ की सलवार है, इसमें इलास्टिक डालेंगे। हमने ये इलास्टिक तीस इंच का लिया है। आप अपनी कमर के अकॉर्डिंग नाप सकते हैं और फिर इलास्टिक ले सकते हैं। आपको इलास्टिक अपनी कमर में नापने के बाद आपको एक सेफ्टी पिन चाहिए जिसकी हेल्प से आप इलास्टिक सलवार के अंदर डालोगे। सेफ्टी पिन की हेल्प से हमें सेफ्टी पिन इलास्टिक के एक कॉर्नर पर लगा लेनी है और इस इलास्टिक को जहाँ से हम अपने नाड़े को नाड़े को डालते हैं उसी तरह हमको इस इलास्टिक को अंदर डाल लेना है। आप वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप आसानी से सलवार में इलास्टिक डालना सीख जाएंगे। बस आपको इलास्टिक को अंदर डालते समय ये ध्यान रखना है कि आपका इलास्टिक कहीं पे मुड़े ना और उसमें कोई बल ना आए। आपको बिल्कुल सीधा इलास्टिक अपनी सलवार में डालना है। I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी और ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ हमारे channel पर अवेलेबल है जिनको देखकर आप सिलाई सीख सकते हैं। और अगर सिलाई से कोई भी संबंधित आप वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे channel को SUBSCRIBE करके उसके साथ में जो bell बटन है उसको ज़रूर दबा लें, जिससे आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। अब जो इलास्टिक है हमने अपनी सलवार में कंप्लीट डाल लेना है। एक कॉर्नर से हमको डालना है और दूसरे कॉर्नर से हमको इस इलास्टिक को बाहर निकाल लेना है। इस तरीके से जो हमने अपनी सलवार में इलास्टिक डाला है, सेफ्टी पिन को निकाल लेना है और निकालने के बाद जो हमारा इलास्टिक है, एक इलास्टिक को दूसरे इलास्टिक के ऊपर रखना है और इसको सील लेना है। सील लेना है या आप मशीन से सील सकते हैं, अदरवाइज़ आप सुई धागे से भी इस इलास्टिक को सीलना है। आप इस इलास्टिक को टाइटली सीलें जिससे खुल ना सके और खुलने का डर ना रहे। सीलने के बाद आपको जो भी इलास्टिक का टुकड़ा बाहर निकला हुआ है उस इलास्टिक को कंप्लीट अंदर सलवार के अंदर डाल देना है। इस तरीके से हमने जो हमारा इलास्टिक लिया था तीस इंच का इलास्टिक, वो हमने अपनी सलवार में डाल दिया है। और इस तरीके से डालने के बाद आपको एक बार कंप्लीट सलवार को खींच लेना है, जिससे आपका जो इलास्टिक है एक प्रॉपर शेप में आपके सलवार में आ जाएगा। और सील खींचने के बाद इस इलास्टिक को आपको इसके ऊपर दो सिलाइयाँ लगा लेनी है। जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको इस इलास्टिक पर दो सिलाई लगा लेनी है। आपको पीछे से खींचना है और आगे से भी खींचना है और फिर आपको इस इलास्टिक में सिलाई लगा लेनी है। पहली सिलाई आपको ऊपर से आधा इंच डाउन लगानी है और फिर दूसरी सिलाई उससे आधा इंच डाउन लगानी है। इस तरीके से आपको अपनी सलवार में दो सिलाइयों को लगा लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने जो अपनी सलवार है उसमें दो सिलाइयाँ लगा ली हैं और सिलाइयाँ लगाने के बाद जो आपका इलास्टिक है जो सलवार में लगाने का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। और जो भी आपके पास अपनी सलवार में एक्स्ट्रा धागे हैं उनको कट कर लेना है।